सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। जिस बच्चे को लिखना आता है लेकिन पढ़ना नहीं आता, माँ ने अपने बच्चे के साथ बहुत कोशिश की पर बच्चा फिर भी नहीं लिख पा रहा है, तो उस बच्चे को इस छोटे से उपाय को करना चाहिए। किसी भी दिन शिव मंदिर में जाकर, कोई विशेष दिन निश्चित नहीं है, सुबह भी जा सकते हैं और शाम को भी, किसी भी दिन शिव मंदिर में जाकर उस बच्चे से बोलिए घर से चंदन घिस कर लेकर जाए और चंदन ले जाकर शिवलिंग पर ओम का निर्माण करे। लेकिन एक उंगली से ओम का निर्माण नहीं करना है। जैसे वो एक उंगली से ओम का निर्माण करेगा तो इस प्रकार ओम बनेगा। उसे अपनी तीन उंगलियां लेनी है, तीन उंगलियों में एक साथ चंदन लगाना है और तीनों उंगलियों से एक साथ ही ओम का निर्माण करना है। तो इस प्रकार से एक साथ तीन ओम का निर्माण होगा और इस तीन ओम बना देता है जो बच्चा शिवलिंग पर, फिर उसको कभी भी लिखने में कोई समस्या नहीं होती। माँ को भी उसके साथ नहीं बैठना पड़ता है लिखने के लिए, वह बच्चा लिखना सीख जाता है। तो उसको एक उंगली से ओम नहीं बनाना, तीन उंगलियों में चंदन लेना है और तीनों उंगलियों से एक साथ ओम का निर्माण करना है शिवलिंग पर। यदि माँ अपने बच्चे से इस उपाय को करवा देती है तो उसके बच्चे को फिर उसे दोबारा नहीं बोलता लिखने के लिए, वह पढ़-, पढ़ने भी अच्छे से लग जाता है और लिखने भी अच्छे से लग जाता है। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तु।